अपने फ़ोन में राशन कार्ड को डाउनलोड करना चाहते हैं तो डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन के अंदर क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। क्रोम ब्राउज़र को ओपन करने के बाद देखिए यहाँ पर गूगल के जो सर्च बार है उसमें आपको टाइप करना है। यहाँ पर आपको लिखना है फूड, फूड डिपार्टमेंट। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर हम फूड डिपार्टमेंट लिख दिए हैं। उसके बाद सर्च कर देते हैं। तो यहाँ पर देखिए फूड डिपार्टमेंट लिख कर सर्च करने के बाद यहाँ पर जो फर्स्ट वेबसाइट आपको दिख रहा है यहाँ पर food dot W B dot G O V dot in लिखा हुआ, तो ये जो फर्स्ट वेबसाइट है इस पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर देखिए इस पर हम क्लिक करते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद देखिए इस वेबसाइट का इंटरफेस कुछ आपको इस प्रकार का दिखेगा। यहाँ पर देखिए यहाँ पर गवर्नमेंट ऑफ वेस्ट बंगाल लिखा हुआ है, डिपार्टमेंट ऑफ फूड जो है उनका ऑफिशियल वेबसाइट है। तो यहाँ पर देखिए यहाँ, यहाँ पर हम थोड़ा नीचे आना है आपको। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पर देखिए राशन कार्ड का ऑप्शन दिख रहा। तो यहाँ पर देखिए राशन कार्ड के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। राशन कार्ड के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए download your e ration card लिखा हुआ दिख रहा है, लेकिन इस पर आपको क्लिक नहीं करना है। आप पहले यहाँ पर क्लिक करें, check the status of your ration card, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर कुछ इस प्रकार का यहाँ पर शो होगा। तो सबसे पहले आपको अपना यहाँ पर राशन कार्ड नंबर इंटर करना है। तो यहाँ पर देखिए राशन कार्ड नंबर हम इंटर कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम अपना राशन कार्ड को नंबर देख लेते हैं। तो यहाँ पर हम राशन कार्ड नंबर देख लिए। अब हम यहाँ पर इंटर कर लेते हैं। तो, तो यहाँ पर देखिए हम अपना राशन कार्ड नंबर इंटर कर लिए हैं। राशन कार्ड नंबर इंटर करने के बाद यहाँ पर देखिए जो कैप्चा आपको दिख रहा है, इस कैप्चा को आपको देखकर सेम टू सेम यहाँ पर फिलअप करना है। तो यहाँ पर देखिए जिस प्रकार से हम कर रहे हैं ठीक उसी प्रकार से आपको भी कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए कैप्चा यहाँ पर फिलअप करते हैं, four A nine B A two. तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर मेरा राशन कार्ड नंबर हो गया और यहाँ पर कैप्चा देखकर same to same fill up कर लिए हैं। उसके बाद सर्च के ऑप्शन पे यहाँ पर क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पर देखिए सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद नीचे यहाँ पर देखिए आपका पूरा डिटेल्स यहाँ पर शो होगा। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर मेरा राशन कार्ड का कैटेगरी शो हो रहा है। तो यहाँ पर देख लीजिए यहाँ पर मेरा नाम शो हो रहा है, यहाँ पर फादर नेम, यहाँ पर हेड ऑफ फैमिली नेम, यहाँ पर मेरा डेट ऑफ बर्थ शो कर रहा है। उसके बाद मेरा जेंडर, एड्रेस, उसके बाद यहाँ पर जहाँ भी मेरा मतलब कार्ड ट्रांसफ़र हुआ है वो यहाँ पर दिखा रहा है एड्रेस कहाँ। उसके बाद मेरा आधार नंबर देखिए यहाँ पर लिंक है, मेरा मोबाइल नंबर दिखा रहा है, ये लिंक है। तो ये सारा सब कुछ यहाँ पर आपको स्टेटस शो होगा, तो स्टेटस आप चेक कर ले, आपका ही है सब कुछ। तो अब आपको यहाँ पर नीचे देखिए डाउनलोड ई Ration Card का ऑप्शन दिख रहा है, तो इस पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर देखिए डाउनलोड ई Ration Card के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। तो उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर थोड़ा वेट करना है आपको। तो यहाँ पर देखिए क्लिक किए, तो यहाँ पर देखिए क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए डाउनलोड ई कार्ड लिखा हुआ दिख रहा है, please enter ration card number. तो यहाँ पर हम अपना राशन कार्ड नंबर इंटर कर देते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर हम देख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर राशन कार्ड नंबर दोबारा से यहाँ पर इंटर हम कर लेते हैं। तो देखिए, तो यहाँ पर देखिए राशन कार्ड नंबर इंटर करने के बाद नीचे जो कैप्चा दिख रहा है ठीक उसी प्रकार से आपको यहाँ पर देखकर इंटर कर देना है। तो यहाँ पर देखिए वन है, six A two A four. तो यहाँ पर देखिए राशन कार्ड नंबर भी यहाँ पर इंटर कर दिया और यहाँ पर कैप्चा भी इंटर कर दिया। अब उसके बाद सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पर देखिए सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करते ही यहाँ पर देखिए क्या आया। तो यहाँ पर यहाँ पर मेरा देखिए परमानेंट यहाँ पर लिखा हुआ है, राशन नंबर है जो ये, और मेरा नाम और मेरा कैटेगरी दिखा रहा है यहाँ पर, फुल डिटेल्स में पूरा यहाँ पर दिखाया जा रहा है। तो इसके बाद अब आपको यहाँ पर डाउनलोड करना है। तो देखिए यहाँ पर सबसे साइड में डाउनलोड का ऑप्शन है, तो यहाँ पर डाउनलोड ई आर सी लिखा हुआ दिख रहा है आपको, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर देखिए इस पर क्लिक करते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद आपका यहाँ पर डाउनलोड होकर आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पर देखिए यहाँ पर मेरा राशन कार्ड डाउनलोड होकर आ गया है। तो आप देख सकते हैं ये मेरा राशन कार्ड डाउनलोड हो गया है। तो इसी प्रकार से आप भी डाउनलोड कर सकते हैं।